गुड मॉर्निंग फिप्ट क्लास सब्जेक्ट हिंदी सेकेंड पार तीन सब्द विचार प्रिश्णतर देखें बच्चों सब्द किसे कहते हैं सब्द क्या होते हैं दो या दो से अधिक वर्णो को के सार्थक मेल को सब्द कहते हैं वर्णों को मिला कर क्या बनते सब्द लेकिन उनका सार्थक सब्द होने चाहिए ना सब्द को कितने अधारों पर बाटा जाता है प्रतेक का नाम लिखो सब्दों का वर्गी गर निमनी लिखित अधारों पर क्या गया है क्या क्या है वो उत्पत्य असोत के अधार पर अर्थ के अधार पर प्रियोग के अधार पर और हचना के अधार पर सार्थक वा निरर्थक सब्दों में अंतर बताना है सार्थक सब्द क्या होते हैं ऐसे सब्द जो किसी निचित अर्थ का ग्यान दे कर आते हैं मतलब जो meaningful word होते हैं जिसे लकरी, हवा, अमीर निरर्थक सब क्या थे वे सब जिनका अपना कोई निचित अर्थ नहीं होता मतलब meaningful नहीं होते हैं वे क्या क्यलाते है निरर्थक सब जिसे वा, न, वा, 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 न, आदी जिनको ऐसे ही बोल दिया जैना जिनका कोई अपना अर्थ ना हूँ